अकीरा खुद को छुड़ाकर अंधेरे में अपने काम को अंजाम देती है और जैसे ही अंधेरा छटता है, बबरू के चीखने की जोरदार आवाज़ आती है।
मालिक, वो लड़की तो भाग गई भाग गई मालिक।
भाग गई। ओ, ये क्या हो गया? ये कैसे हो गया? वो खुली कैसे? नालायको, तुमने क्या अनर्थ किया है? तुम जानते भी हो क्या? मेरा मटन, हाय मेरा मटन।
तभी गबरू चिल्लाता है।
मालिक, इधर आकर जल्दी देखिए, जल्दी आइए मालिक।
शकील उस बटन वाली जगह तुरंत जाता है तो देखता है कपड़ों में लिपटा बटन तो अपनी ही जगह सुरक्षित रखा है। ये देख शकील और उसकी टीम बड़ी खुश होती है, मगर भीमा का मन अंदर से उदास था।
उस छोरे ने मन ने एक मौका दिया से, पर वो उसका भी फ़ायदा उठाने की अकल ना रखती। पता नहीं अब कहाँ भटक रही होगी बेचारी।
सब खुशियाँ मना रहे थे कि तभी उस और सागर की ज़िंदगी में तो एकदम ही वीरान अंधेरा छा चुका था, एकदम वीरान। वो सुरीली व हेमा के सामने विलाप कर रहा था, तभी हेमा आकर उसे संभालती है। जिस माँ से तू सवाल कर रहा है ना लड़के, उस माँ ने तुझसे कभी सवाल ना किया कि तुझे खुद से सीने लगाकर रखा या जुदा कर दे। तो आज ऐसे भी कोई आदमी आकर तुझे कुछ भी कहेगा तो तू सुरीली से बने तेरे ममता के रिश्ते पर सवाल पूछेगा।
हाँ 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 पूछूँगा, क्योंकि मेरा हक है पूछना। क्यों ना पूछूँ मैं? क्या मुझे मेरी ही कहानी जानने का हक नहीं है? बताओ।
हक है? तू सुन, तू गणपत की औलाद नहीं है।
इसका मतलब मेरी माँ और वो काना आदमी, इन दोनों का चक्कर था।
ये सुनते ही सुरीली सागर को चाटा जड़ देती है। सागर, जानने की इच्छा में अपने होश मत खो। आखिर पूरी बात सुने बिना तो कभी नहीं। तू शकील और मेरी भाभी निर्मा का बेटा है। शकील को हमेशा से अपनी बीवी से शिकायतें रहती थी। इसके चलते कभी उसे मारता, कूटता, पीटता, हमेशा दर्द ही देता रहता था। मगर मेरी भाभी उफ तक ना करती। फिर तू आया, शकील और निर्मा का बेटा। सबने सोचा शकील के बर्ताव में अब तो बदलाव आ जाएगा, पर कुत्ते की दुम नलकी में डालने से कहाँ सीधी हो सकती थी? और एक दिन, उस दिन शकील निर्मा अपने नए जन्मे बेटे के साथ नाव से दूसरी जगह जा रहे थे। हमेशा की तरह वही उसका भाभी से खिटपिट चल रहा था।
तुझे तेरी शक्ल ही पसंद नहीं है। जी तो कर रहा है तुझे डुबो कर मार डालूं।
रोज रोज की जिल्लत से अच्छा है तो मार ही दो ना जी, पर मारने से पहले अपनी औलाद का मुँह ज़रूर देखना कि वो माँ बिना रह सकेगा या नहीं।
तू और तेरा बेटा दोनों ही दरिया में डूब जाओ।
पानी के ऊपर जहाँ ये सब चल रहा था, वहीं पानी के नीचे मरियम, शाहीन और लुबीना से मिले धोखे पर विलाप कर रही थी और तभी वह रोते हुए ज़ोर से चीखती है, इतनी ज़ोर से कि उसकी चीख के कारण ऊपर समुद्र में भयंकर तूफ़ान उठने लगता है, जिस कारण शकील की नाव उथल पुथल होने लगती है और उसमें पानी भरने लग जाता है। शकील शकील देखो नाव में पानी भर रहा है, मुन्ना रो रहा है, नाव को किनारे ले चलो शकील।
ओहो, चुप हो जा पागल औरत।
एक तो वैसे ही अचानक पता नहीं कहाँ से ये तूफ़ान आ गया। ऊपर से तू अटेंशन दे रही है। काना हूँ मैं, अंधा नहीं। आँख है मेरे पास, देख सकता हूँ कि तूफ़ान आ रहा है।
और नाव में पानी एक और ज़्यादा बढ़ता जाता है। तूफ़ान में लहरें तेज थी। अब नाव में केवल एक के खड़े होने की जितनी ही जगह थी। ये देखते ही शकील निर्मा को मुन्ना समेत नाव से उतरने को कहता है।
ए निर्मा, तू पानी में कूदकर अपने पति के लिए त्याग कर दे। आखिर यही तो काम होना चाहिए तेरा।
निर्मा के मना करते ही शकील निर्मा से हाथापाई करता है और दोनों पानी में गिरकर छटपटाने लगते हैं और निर्मा के हाथ से मुन्ना छूटकर गहरे पानी में बहने लगा है। अरे मेरा मुन्ना, अरे वो बहने लगा है। अरे जल्लाद रुक जा, जल्लाद रुक जा। निर्मा मगर जैसे ही खुद सवार होने लगी, शकील उसकी टांगे पकड़कर उसे समुद्र के अंदर डुबोने लगता है।
तू अगर मरे तो मैं शकीला से ब्याह करूँ। बड़ी बेचारी अकेली है और मेरा जन्म तो हुआ ही है औरतों का अकेलापन दूर करने के लिए।
आ, आ नहीं नहीं मुझे सांस नहीं आ रही। छोड़ो मुझे। आ आ मुन्ना। निर्मा डूब रही थी। मुन्ना बह रहा था। इस परिवार का अंत निश्चित था कि तभी मुन्ना के सामने एक डॉल्फिन मछली आ जाती है, जिसके पेट से जा वो टकराता है। अरे नन्ही, तुम्हारा काम पानी में रहना नहीं है। ना तुम मछली हो, ना ही मछली। बोलो, भला यहाँ क्या कर रहे हो? डॉल्फिन मुन्ना को अपनी नाक से उठाकर उछालती है और करकारियाँ कराते हुए उछालते हुए उसे लेकर नाव की ओर आती है। निर्मा अपने बच्चे को डॉल्फिन के पास ज़िंदा देखकर हाथ जोड़ती है। मछली बच्चे को नाव में रखकर पानी में चली जाती है और देखते ही देखते शकील निर्मा को डुबोकर मार देता है और जैसे ही नाव पर चढ़ता है, उसे आसपास की नावें ऐसे करते देख लेती हैं और बाकी मछुआरे दबोच लेते हैं। शकील को जेल हो जाती है और मुन्ना अकेला पड़ जाता है। तभी भीड़ में से निकलता है गणपत, शकील का खास यार गणपत।
अरे शकील, आखिर में तूने ये गड़बड़ कर ही दी ना। मैं हमेशा समझाता था कि औरत को जूती समझकर मसल मत। अब देख, भाभी तो स्वर्ग चली गई, पर तेरा नर्क तुझे यहीं दे गई, इसी जगह, इसी जन्म में।
गणपत के कान में नाव में रखे मुन्ना की आवाज़ आती है और वो जाकर देखता है उस टूटी फूटी नाव में कोने में बड़ा मुन्ना रो रहा था। गणपत उसे उठाकर गोद में ले आता है।
अरे छोटू, तू यहाँ अकेला रह गया, आजा, मेरे पास आजा, तुझे अपने घर ले चलता हूँ।
गणपत मुन्ने को सीने से चिपकाकर अपने घर ले आता है और सुरीली के सामने रख देता है। ये क्या जी? ये किसका बच्चा उठा लाए?
शकील और निर्मा का, निर्मा को शकील ने मार डाला और उसके कत्ल के इल्ज़ाम में उसे जेल हो गई है। बताऊँ तो बहुत ही भयंकर मामला हुआ था सुरीली, पर इतनी बड़ी घटना होने पर भी इसे खरोंच तक नहीं आई, यानी कि समुद्र देव साक्षात इसके साथ थे।
तो आज से क्या ये हमारे पास रहेगा?
नहीं जानता।
हाँ दोस्तों, मुन्ना तुम लोगों के पास ही रहेगा क्योंकि तुमसे ज़्यादा इससे कोई प्यार नहीं दे सकेगा। और सुरीली तेरी तो उम्र निकल गई ना औलाद मांगते मांगते। और गणपत भाई साहब, आप तो हमेशा दूसरों का गम बांटना चाहते हैं ना। दूसरों की मदद करने में ही उलझे रहते हैं। तो आज किस्मत आप दोनों की मदद करना चाह रही है। आपके घर का चिराग समुद्र देव ने खुद आपको दे दिया।
मेरा भाई इसका बाप कहलाने के लायक तक नहीं है। इसे माँ और बाप दोनों दे दो। मैं इसकी बुआ होने के नाते भीख मांगती हूँ, भीख मांगती हूँ। सुरीली हेमा की विनती को स्वीकार करती है और मुन्ना को सीने से लगाकर कहती, सागर, इसका नाम सागर होगा, जिसने पानी को मात दे दी, उसमें खुद में प्रेम का समुद्र बसा होगा, इसलिए ये आज से सागर बुलाया जाएगा।
हेमा बहन, बेऔलाद को आज तुमने औलाद दे दी। हम दोनों तुम्हारे कर्जदार हो गए हैं।
<laughs> कर्जदार की क्या बात है भाई साहब, हिसाब तो मैं बराबर कर दूँगी, कभी चीनी मांगकर, कभी दाल तो कभी दूध। <laughs> आखिर पड़ोसन जो हो। <laughs> क्यों नहीं? और तब से तेरे पूरे जीवन पर गणपत भाई साहब और सुरीली की मोहर लग गई थी। पर कुछ दिनों पहले मेरा भाई जेल से सजा पूरी करके आ गया और बाहर आते ही उस मेरी भाभी को रोने की बजाय उस अय्याश शकीला से शादी रचा ली है। हाँ, बेशरम कहीं का। और क्या जानना चाहेगा तू? सागर की आँखें नम थी। एक पल में ही उसे तो चार माएँ मिल गई थी।
ये कैसा सच है? खुश हूँ या उदास? मैं तो बचपन से सोचता था कि मेरी एक ही माँ है, जिसे दिन रात देखता हूँ, उसके पाँव छूता हूँ तो जन्नत मिलती है। मगर मेरी तो चार माएँ निकली। एक जिसने जन्म दिया और जलमग्न हो गई, दूसरी वो जिसने मुझे डूबने से बचाया, वो मछली जो कहाँ है मैं नहीं जानता, तीसरी मेरी बुआ हेमा काकी, और चौथी इन सबसे ऊपर मेरी सुरीली माँ, जिसने कभी नहीं जताया कि मैं पराया खून हूँ। माँ, मुझे माफ़ कर दे माँ, मैं तुझे क्या क्या बोल गया था। माफ़ कर दे माँ, माफ़ कर दे। <laughs>
माँ बेटे का फिर से मेल हो जाता है और सागर सुरीली के गले लगता है। सुरीली सागर के आँसू अपने आंचल से पोंछती है।
एक मिनट, पर अगर बाबा मुझे नाव से खुद ही उठाकर घर लाए थे तो फिर वो मुझे क्यों नहीं अपना पाए? क्यों हमेशा कुड़कुड़ किया करते थे वो?
वो सब तो बाप के ऊपर का सख्त खोल था बेटा। अंदर से तो तेरे बाबा नारियल की तरह बड़े ही नर्म हैं और तुझे मुझ जितना ही चाहते हैं। बस तू मछुआरा बना रहे, ज़्यादा पढ़कर उनसे दूर ना चला जाए या फिर कहीं हमसे दूर ना चला जाए, इसलिए तुझे दुनिया से छिपा कर रखना चाहते हैं। ये सुन गणपत को लेकर सागर के विचार बदल जाते हैं।
क्या? मतलब मैं बाबा को कभी समझ ही नहीं पाया। आ जाने दो उनको वापस। मैं उनको इतना कसकर गले लगाऊँगा ना कि वो उन पर जमा सख्त आवरण पिघल जाएगा।
सागर गणपत से मिलने को तड़प रहा था। अकीरा रात के अंधेरे में बीच किनारे हाफती हुई भाग रही थी। मैं थक गई हूँ, कहाँ ढूंढूं उस बटन को? सोचा था उस गुफा में जाकर उसे हासिल कर लूँगी, लेकिन वहाँ वो था ही नहीं। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, कुछ नहीं। <laughs> भीमा के खोल देने पर अकीरा झट से पत्थर पर रखे उस बटन के पास जा खड़ी होती है। तभी भीमा लाइटें बुझा देता है, मगर अकीरा की जलपरी की चमड़ी चमक रही थी। अकीरा कपड़े खोलकर देखती है। अगर सच में मेरा बटन है तो मेरे स्पर्श से मचल जाएगा।
अकीरा जैसे ही उस बटन को हाथ में लेती है, वो काला पड़ जाता है और वह समझ जाती है कि असल में एक मामूली बटन है और शकील गलत चीज़ को हासिल करने की मेहनत में लगा है। अकीरा जाने वाली थी कि तभी एक ओर से बबरू और दूसरी ओर से गबरू उसे घेर लेते हैं।
तू हमला कर गबरू, मैं संभाल लूँगा सब।
जैसे ही दोनों अकीरा पर टूटते हैं, अकीरा उछलकर वहाँ से भागती है और गबरू बबरू को ही लपक कर उसके ऊपर जा गिरता है।
अरे मार डाला रे बौने, कितना खाता है तू? पिद्दी सा है पर तुझमें वज़न देख कितना है।
अकीरा वहाँ से भाग गई थी। अकीरा बिखरे बाल हाथ पांव पर चोटें और खरोचों के साथ चली जा रही थी। तभी उसे सागर याद आता है। सागर सागर ने तो सारी घटना अपनी आँखों से देख ली थी। वो न जाने मेरे बारे में क्या क्या सोच रहा होगा। जब तक मुझे मेरा बटन नहीं मिल जाता, मुझे इंसानी दुनिया में सुरक्षित रहना ही होगा और उसके लिए सागर के घर से ज़्यादा सुरक्षित कोई भी जगह नहीं है। सागर, मैं आ रही हूँ। सागर को तभी अकीरा याद आती है।
अकीरा, माँ अकीरा, मेरी अकीरा खतरे में है।
सुरीली हेमा अनजान बनकर सागर से पूछते हैं हाँ अकीरा, क्या हुआ उस पगली को?
कोई काना आदमी उसे उठाकर ले गया था और तभी वो मुझे वो सच बता कर गया था। अब समझ आ रहा है कौन है वो। पहले मेरी माँ और अब अकीरा। अपराधियों की फितरत थोड़ी ना बदलती है माँ।
हाँ, मुझे तो लगता है वो लड़की ही तुझे मुझसे दूर करने आई है। शायद भगवान जो कर रहा है वो अच्छा ही कर रहा हो। हाँ सागर बेटा, पता नहीं कौन लड़की है, कैसी है, कहाँ से आई है, अपने साथ कौन सा खतरा लिए हुए है, हम तो जानते ही नहीं है ना। अच्छा हुआ खुद ही चली गई। तभी दरवाजे पर हाफते हुए अकीरा पहुँचती है और सागर उसे देख खुश होता है और अकीरा सागर को देख। अकीरा लड़खड़ाते हुए सागर के करीब आकर उसकी बाहों में बेहोश हो जाती है।
अकीरा अकीरा तुम ठीक तो हो ना? ये सब क्या हो रहा है भगवान? बाबा होते तो ये सब होता ही नहीं। आज मुझे मेरे बाबा की बड़ी याद आ रही है। बचपन से कभी उनके गले नहीं लगा। इस बार आएँगे तो बाप बेटे को एक होने से कोई नहीं रोक सकता।
शकील कपड़े में आम बटन पाकर हिल जाता है।
ये सब आखिर हुआ कैसे? इतना बड़ा छल! असली बटन कहाँ है? कहाँ है? और वो लड़की आज़ाद कैसे हुई? मैं पूछता हूँ कैसे?
तभी शकील भीमा की ओर देखता है और बबरू गबरू को इशारा करता है।
अरे तब मुझे क्या देख रहे से? मेरा तो इसमें कोई लेना देना नहीं है।
हाँ शकील भाई, बेचारे भीमा का इसमें क्या लेना देना है?
गणपत जैसे ही मुँह खोलता है, गबरू शकील का इशारा पाकर उसके सिर में लोहे की रॉड ज़ोर से मारता है।
मालिक, ये दिया पट से हेडशॉट। <laughs> अब इसका विकेट तो गिर गया। अब तेरा क्या होगा भीमा?
गणपत ज़मीन पर गिरता है और उसके सिर से खून की नदियाँ बहने लग जाती हैं। जहाँ सागर अपने बाप से मिलने के लिए तड़प रहा था, एक ही झटके में उसका बाप मौत से मिलने लगा था और बाप बेटे के एक होने की आस वहीं खत्म हो गई थी। अब देखिए क्या जलपरी की दास्ता में उसे अपनी मंजिल तक जाते जाते और भी रिश्तों का खून बहने वाला था। जानने के लिए देखते रहिए इश्केदरिया केवल anim stories पर। Thanks for watching.